जेहिंग दोस्टों आपसे भी ओमेद करता हूँ आपसे भी अच्छे होंगे अर्चे से पनी प्रपेशन कर रहوंげ तो बहुत सारे छात्रियां पर बार-बार कमेंड करते हैं कि सर हमारे लिए भी कुछ करिए तो फ्रेंट जैसा आपकी आप सभी जानते हैं जो भी टाइम मुझे मिलता है तो मैं आप सभी के लिए ही उसका यूज करता हूँ आप सभी देख पार होंगे इससे पहले मैं आप सभी को तीन पार्ट करा चुका हूँ गुड इवनिंग सभी को जहें तो फटा-फट से सभी के लिए जो है देखे एक बार सेशन को सभी सेर कर देंगे आज कई आपकी सामने जो है थर पार्ट है और आप सभी देख पार होंगे बहले ही मैं आपके लिए 20 कोस्टन लेकर कहता हूँ बट इसके जो फैक्ट निकलते हैं उससे लगवग आपके 40 प्रिशन आपके आपके 30 से 40 प्रिशन तयार हो जाते हैं तो इस चीज़ को आप सभी के लिए ध्यान देंगे और हर किसी फैक्ट को आपको नौट करना है जो भी इससे रिलेलिटिट फैक्ट मैं आपको बताता हूँ आप सभी को उसे नौट जरूर करना है फर्श्ट प्रिशन का आंसवर सभी के लिए टेजी के साथ आंसवर करेंगे देखे मंगल ग्रया के कक्ष में अपनी अंत्रिक्षियान को प्रिथम प्रियास में ही प्रिष्ट कराने वाला प्रिथम राष्ट कौन सा है तो यह बहुत ही महत्पूर्ण है एक्जाम की दरिष्टी से बार-बार यह पिर्शन आपका पूछा गया है तो मंगल गरही को पहली ही वार में अन्तरिक्षान को प्रत्मी प्रियास में सफल बनाने की लिए ये प्रत्म राष्ट कुन था तो बिल्कुल यहापर जितने भी छात्रों का ओप्σιन डियारा बिल्कूल करक्ट है भारत है ये आपसे भी को ध्यानक ना है मंगल गिरे यानि कि मॉम आपका जिसका जो पूरा फुल फॉर्म आपसे एक्जामनर पूछ सकता है कि मंगल औरविट मिसर मॉम करके जो है आपका ये आपसे भी कहांपर ध्यानक ना है कब launch किया गया ये भी आपको ध्यानक ना है 5 November 2013 को इसको launch किया गया 5 November 2013 और यहां पर कहां से launch हुआ ये भी आपसे पूछ सकता है कि आंदरपरदेश के स्रीहरी कोटा से 37 दवन से इसको launch किया गया ये आपसे भी गया ध्यानक ना है और इसने जो कक्छा में कब प्रिवेश किया तो इसने 24 सितंबर 2014 को कक्छा में प्रिवेश किया ये आपसे नहीं पूछा जाने वाला बट आपको launching date ध्यानक नहीं है और कौन सा राष्ट है ये भी आपको ध्यानक ना है फटाफट से second question का answer करेंगे सभी candidate बिल्कुल देखे यदि आपको देखे PDF जो है मैंने आपसे भी का सभी को डाल दिया है आपसे भी जो अच्छे से revise कर ले ना math के जितने भी यहाँ पर दोनों class आपकी बहुत ही important है और इससे पहले भी जो मैं आपकी math के session ले चुका हूँ उनमें से भी आपकी question पूछे जा सकते हैं तो यह बहुत important है और यहाँ पर जो है जियो का पूर्ण रूप पूछा गया है GEO करके तो जल्दी से फटाफट बताएंगे क्या हो जाएगा इस करक्ट टांसवर बिल्कुल जितने भी candidate का option भी आ रहा है जितने भी candidate का अर्थ ऑर्विट को देखे शटर्विंस न आपके सामने है फटाफट से सभी connectedia transfer करेंगे दोफ सब्सकर्राइं करें वहाँ पूछा गया है यह खांट़ी सांती जो पूछा रहे है यह हरवर्स दिया जयाने वाला है तो वार्शिग पूरुशकार है जैसे क्हाँ आप आपसे जा आ रहा है तो ध्यान रखना फ्रेंड्स व्यक्तियों और संस्ता दोनों को दिया जाता है गांधी सांती पुरुषकार इस चीज का आप सभी को यहां पर ध्यान रखना है इसकी शुरुवात की गई तो 1904 में को इसकी शुरुवात की गई यह आप सभी को यहां पर ध्यान कि BOCCARO STILL PLANT जो हैं वो कहा है BOCCARO STILL PLANT फटाफट से आंसवर करेंगे सभी इकंड़ी रेक बिल्कुल तेजी के साथ आंसवर करें सभी इकंड़ी रेक तो बिल्कुल यहाँ पर जहार आपट जहार न आप इसफे प्लान्ट है वो आपको द्यान लगना है कि बोकारो जो इस्टील प्लांट है जो आपकी जार खंड में है ये जो आपका किसके सहयोग से इस्तापित किया गया तो ये आपसे भी कहाँ पर द्यान लगना है बहुत इंपोर्टेंट है एक तो कौन सी योजना में तिरतिय पंचवर्सिय गया दुरगापूर हो गया ये तीनों जो हैं वो कौन सी पंचवर्सिय योजना में इस्तापित किये गये तो आपको द्यान लगना है तो इतना वी फैक्ट आपको यहाँ पर द्यान लगना है तो ये आप सभी को बहुत इंपोर्टन हो जाता है एक्जाम की द्रश्टी से देखे नैस्ट कोर्शन आपके सामने कि सुतंतर भारत का पहला कैंदरिया बजट किस ने पेस किया सुतंतर भारत का पहला कैंदरिया जो बजट था वो किसके द्वारा पेस किया गया फटाफट से सभी कैंदरिया आंसफर करेंगे बहुत ही इंपोर्टन है आपका बार बा 70, जो है इनके दोरा इसको pays किया गया यह आप से भी कोदानकना है कब किया गया? 26 NOVAir 1947 को 26 NOVAir 1947 जो है इसको pays किया गया 1947 मे यह बहुत ही important हो जाता है आपका पहली जो है यह आप से भी कोदानकना है सुतंत्र भारत के पहले वित्त्य मंत्री थे ये आपके आरके सन्मुकन सिट्टी देखे नैस्ट कोशन के तरफ चलेंगे नैस्ट कोशन तेजी के साथ सबी कंडिडेट रांसफर करें किन्निमली के तमिसे किस राज्य का की जो सीमा है वो बांगलादेश के साथ अरा है बिल्कुछ सही हो जाएगा आपर मनिपूर जो है बिल्कुछ सही है इसका मनिपूर की जो सीमा है वो बांगलादेश के साथ नहीं लगती है बांगलादेश की सीमा भारत के पांच राज्यों के साथ लगती है कौन कौन से है तेरपूरा है आपका मिजोरम है आपका मेगाल्य है ये तीन हो है आपका और दो आपके जो राज्य है वो आपका एक असम हो जाएगा और एक आपका कौन सा हो जाएगा एक आपका हैंपर हो जाएगा पस्चिम बंगाल बैस्ट बंगाल इस चीज को हाँपर धंगनेगे इसके साथ लगती है और भारत का जो सबसे लंबी इसतलिये सीमा बहुत इंपोड़न्ट है देखे नेस्ट आपका सबसे कम बिल्कुल अफगानिस्तान के लगती है ध्यान रखना है सभी इंडिरीट को 106 km के आसपास है जो कि अफगानिस्तान से सबसे कम सीमा रखती है भारत की जल्दी से फटाफट आंसवर करेंगे सबी के इंडिट निमली कितमी से किस समीती का जो संगटन है गटन जो है बैंकिंग छित्र में सुधार के हित्व किया गया देखे कौन से समीती जो है बैंकिंग से सम्बंदित है यह आप से भी कोई धान लखना है तो आप से भी के लिए बिल्कुल जितने भी इंडिट का आंसवरा राज और इसका जो है बैंकिंग छित्र में सुधार से सम्बंदित इसका गठन किया गया कब किया गया 1991 में इसका गठन किया गया पहली बार 1991 में और दूसरी बार भी इसको 1998 में तो यह दोनों डेट आपको fix रखने हैं फर्स्ट टाइम और सेकंड टाइम यह इसके लिए है अब आप friends जो बाकी जो समीति हैं उनको भी हाँ पर देख लेते हैं आपके लिए बहुत ह होजाति हैं देखे नैस्च आपका स्वामी नाथन जो समीति है आपकी कि से सम्मदित है जन संक्या नीति जpled जो और कर्सुदार वाली भी और तेंदुलकर समीति जो गरीब रेखा इस तरपर ये भी आपका इंपोटन्ट है रेखा इस तरपर आंकलन दी जो है इसकी इसका गठन किया गया इस चीज को यहाँ पर सभी गेनरेट ध्यान देंगे सभी की सभी जो समीतिया है जितनी की जितनी कि पांचों के पांचों बहुत ही इंपोटन्ट है आपको ध्यान लखता है अच्छा प्रिसंता पे लिए आप देखें ना मजल्चल जो को श्टन है तो वह इट German जरूर क्या करें सभी मित्र जितने भी जुड़े हुए हैं देखिए मेरा उद्देश से है कि आपको अच्छा सा अच्छा जो कंटेंट वो प्रोवाइड कर सकूँ और जहां से प्रिशन ज्यादातर पूछे जाते हैं वही प्रिशन ज्यादातर हम आपको करा रहा हूं आप आप सभी नहीं देखा होगा पीछड़े भी जितने भी कुश्चन कराएं ज्यादातर कुश्चन यहीं से फसे गए हैं तो बिल्कुल होकर क्या आप निश्चित रहिए देखिए यहां पर आप सभी देख पा रहा हूंगा संभीधान के अनुसार जो है बिल्कुल जितने अनुरूप से जो है आटवी निश्चि में पूछा जाए तो 14 भास आती है लेकिन अब प्रजेंट टाइम पे आपकी 22 भास आ हैं आटवी निश्चि में देखे नेस्ट कोर्शन आपके सामने है फटाफट से सभी के अन्सवर करेंगे बिल्कुल मैत का जो सेशन है वो भी प्रजेंट ने हापर लगा रखा है उससे पहले जो भी मैत के मैंने सेशन प्रवाइड कर रखें सारी का प्ले लिस्ट बना हुआ है प्ले लिस्ट में जाकर के सभी केंडिडिडिड जरूर लगाए उन प्रिष्णों को क्योंकि एक्जाम की दृष्टी से सभी अधिकारी होता है यानि कानून अधिकारी जो होता है यह आप सभी को धानकना है महानियावादी जो कि एट्रोनी जनरल जो है और इसका जो उलेक किया गया है यह आप सभी को धानकना है आर्टिकल छेत्र में इसका निप्ति का प्रवबधान है योगता है वेतन कारिये से स ध्यान नकना है, मंत्री मंदल की सला पर इनको न्यूक्त किया जाता है। इसके बाद किसका इस्तान आता है, एक्जामनर आपसे पूछ लेगा कि सोयाबीन के उत्पादन में सबसे बड़ा दूसरा राज्य कौन सा होगा, तो वह आपको महाराष्ट होगा। कितना आपको यहाँ पर धान नकना है, सैकेंड ही पूछा जा सकता है आपसे ज्यादतर, देखें नैस्ट कोर्शन आपके सामने है कि ताज महल की सजावट के लिए मुक्षत है, किस वास्तु तकनीकी का इस्तमाल किया गया। तो कौन सी तकनीकी जो है, इसके सजावट के लिए इस्तमाल की गई, वह आपको यहाँ पर बताना है, बहुत ही महत्पूर्ण है, फटापट से आंस्वर करें सभी के लिए तो बिल्कुल यहाँ पर सही आंस्वर अप्सन C होगा, पेटरा डिवरा जो तकनीकी है, उसका इस्तमाल यहाँ पर किया गया, कट और फिर आप सभी को द्यान लखना है, कट और फिर सुन्दर चित्रों को बनाने के लिए जो है, उच पॉलिसी वाले रंगीन पत्रों को जो है, जो है जो है, इस तकनीकी के का यूज किया, पेटर मुद्रा राक्षस जो नाटक है, वो किसके द्वारा लिखा गया है, चार अप्सन यहाँ पर दिये गया है, फटा-फट से सभी केंडिरेट आंस्वर करेंगे, बिल्कुल यहाँ पर देखें, सभी से कहूँगा कि एक बार सेसन को सभी केंडिरेट जो है, सेर जरूर क्या क करें, यदि आपको सेसन अच्छा लगता है, तो वीडियो को सेर जरूर क्या करें, सभी केंडिरेट के साथ, जो भी केंडिरेट तैयारी कर रहे हैं, देखें, मुद्रा राक्षस नाटक किस ने लिखा था, तो बिल्कुल यहाँ पर द्यान लखना है, सभी का, महत्पूर आंस्वर ऑपसन भी हो जाएगा, विषाग दत ने लिखाए, यह आपसे भी कोई ध्यान लखना है, मुद्रा राक्षस के लेकग कौन है, विषाग दत जी है, यह आपसे भी कोई ध्यान लखना है, तो चलिए नैस्ट कोशं के तरफ चलते हैं, नैस्ट आपके अपर, सागर जो है वो सौमदेव की है और यहाँ पर कालिदास के आपको धानक नहीं यह बहुत पूछी जाती है एक्जाम में रगुवैंसम अभीज्ञान साकुंतलम कुमार सम्भवं यह आप सभी को धानक नहीं बहुत दियान जो है सुल्विसूत्र और सुरोथसूत्र इनका है यह आप से भी को धानक नहीं बहुत दायन का देखे नैश्ट आपके यहाँ पर बहुत ही इंपोर्टेंट आपका एक्जाम की दरिश्टी से और फटाफट से सभी किनरी रांसवर करेंगे कि यहाँ पर मिलान करना आपको सही इस्तानों के साथ मिलान करना है फटाफट से बताएंगे कौन सा ओप्शन जो है करक्ट हो जाएगा देखे कोश्टन जो है आपका बले ही 20 हो यहाँ पर लेकिन आपको 20 के अंदर 40 कोश्टन देखने को मिलने हैं जो फैक्ट यहाँ पर मिल रहे हैं वो बहुत महत्पूर्ण है क्योंकि एक्जामनर क्या करता है कि इनही पर है थैद्रावाद में बिल्कु से हिए बुलगें तरवाज़्ण है आपका फाता extret नहीं लेहा देखने की तरह चलेंगे फटाफत से सब्टा सबर अक्षर करेंगे कि कि किसका निर्मार समराट अकवर ने कराया चार अप्सन यहां पर दिये गए है निमलिकित में से किसका निर्मार अकवर ने नहीं कराया देखे कोश्चन को पढ़ना है कि नहीं कराया वर्ड का यूज किया है और एक्जाम में गलती नहीं करना है जल्दवाजी में कराया कर दिया जाए तो उस पे बहुत सारे केंडियेट क्या करते हैं बहुत जल्दवाजी में गल्ती कर देते हैं तो अच्छे से कुस्टन को पढ़ना है तो बिल्कुल यहां पर किसका निर्मान नहीं कराया है आपसे भी जानते हैं फतैफ और सीकरी का निर्मान कराया है बिल्कुल सही है यह तो नहीं होगा बुलंद दरवाजा भी नहीं होगा जामा मस्जित का निर्मान दिल्ली में जो है और आगरा किला आगरा किलाई का भी करवाया है अकबर नहीं किसने कराया है साजाने कराया था दिल्ली का लाल किला दिल्ली की जामा मस्जित ये आप सभी को धनागता है और आगरा की जो मस्जित है उसका निर्मान भी साजाने कराया है तो ये आप सभी के लिए बहुत ही महत्पून है तो बहुत ही इंपोर्टन हो जाजा है एक्जाम की किया हुआ है देखे next question की तरफ चलेंगे next question जो है बिल्कूल सही आपकी सामने कि मात्रा के संदर में और आज के session से आपको कितने प्रिश्ण जो है कितने प्रिश्णों के आपने बिल्कूल सही जवाब दिये वीडियो के last में जरूर comment करके बताना है सभी candidate को मात्रा के संदर में विस्प के सबसे बड़ी मीठे जील की जो है कौन सी जील है सबसी बड़ी देखें मात्रा के संदर में आपसे पूछा है आपको तो सबसे बड़ी मीठे जलकी जील कौन सी है तो आप सभी को यहाँ पर द्यान रखना है बेकाल जील जो है option 6 का correct होगा जब आप से पूछी जाए सबसे गहरी, सबसे पुरानी और मीठे जलकी तो आपको बेकाल जील यहाँ पर लगाना है मातरा के संदर्म में और friends इसकी जो है आप सभी को लंबाई भी यहाँ पर द्यान रखना है और 20% दुनिया का 20% मीठा पानी जो है इसी जील में आपको मिलता है यह आप सभी को यहाँ पर द्यान रखना है अब examiner क्या करेगा friends यहाँ से कुछ candidate जो है देखे सबसे बड़ी मीठे जल की जील है, सबसे गहरी है, सबसे पुरानी है बट examiner कहे कि दुनिया की सबसे बड़ी जील दुनिया की सबसे बड़ी जील खाली आपसे कहे तो आपको लगाना है केस्पियन सागर जो आपका cash pins आगर है आपर दिया गया है वो आपको लगानी है सबसे बड़ी जील खाली पूछे आपसे तो cash pins आगर होगी और यदि आपसे पूछे छेतरफल की दृष्टी से सबसे बड़ी ताजे पानी की तो वो होगी आपकी superior जील तो यहाँ पर examiner जो है तीन टाइप से आपके question पूछता है आपसे भी कोई ध्यान रखना है यदि छेतरफल की दृष्टी से सबसे बड़ी ताजे पानी की जील पूछे तो आपका superior जील right answer होगा यदि आपसे सबसे बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी पूछे तो कैस्पियन सागर होगा यदि आपसे मीठे जल की पूछे तो आपका बैकाल जील होगा इस चीज को यहाँ पर ध्यान रखेंगे सबी candidate क्योंकि यहाँ पर exam में यदि आप गलती कर जाएंगे आपके जो माता पिता के सपने हैं उनको पूरा करें और पूरा मेहनत करता है अपनी तरफ से लेकिन क्या होता है कि exam के time पे छोटी छोटी गलती हों से जो है हम जो है selection से चूग जाते हैं तो इस चीज को सभी candidate को ध्यान नक ना है बिल्कुल भी जल्दवाजी में गलती नहीं करनी है 2011 की जन्गरना के नुशार जो है next question का अंस्वर करेंगे कि सर्वधिक आवादी वाली आदिवासी सोरी आपर सर्वधिक जो आवादी जो है वो निवास करती है कि रख होसला तेरी भी उडान होगी देखे की सारी दुनिया है कि दिनी तेरी ऐसी पहचान होगी तो होसला अपने अंदर रखना है और निरंतर अपनी लेक्षी की और बढ़ते रहना है तो बिल्कुल यहाँ पर जितने भी केंडिडेट का आ रहा है और मद्यपरदेश उप्सन भी करक्ट हो जाएगा इसका बहुत अच्छी सभी ज़्यादा तर केंडिडेट का बिल्कुल सही है और आप सभी को ध्यान लखना है फ्रेंड 2011 की जनकरना का यदि आप से पूछ लिए जाए थीम या विशे तो आप सभी को ध्यान लखना है कि हमारी जनकरना हमारा भविशे जो है 2011 की जो जनगरना थी उसका विशे था हमारी ध्यान लखना है हमारी जो है जनगरना हमारा भविश्य है तो ये 2011 की थीम थी ये आप से भी को ध्यान लखना है और एक चीज और ध्यान लखना है सभी केनरेट को नागलेंड एक मात्र ऐसा राज्य था जिसके जनसंक्या वृधि में रणात्मक वरधि आई थी यानि कि जनसंक्या में वृधि नहीं होकर करें रणात्मक वृधि उई थी धरात्मक वृधि ना होकर कें तो एक आप सभी के लिए बहुत important है कि एक्जाम डरर जो है देखें option के according आपको answer कर रहा है यापर कभी कभी क्या कता है कि option में 943 भी आपको दे दियागा जाएगा तो 943 आपका correct answer होगा बट यहापर जो है सही answer जो होगा option के according 940 हो जाएगा इसका बारत का लिंगन उपात क्या है 940 है यह आपसे भी को धनक्ता है 2011 की जन्गरना के नु उसके बाद जो है आप सभी जानते हैं कि स्वतंत भारत की पहली जन्गरना 1951 हुई थी तो यह आप सभी को यहाँ पर छोटी छोटी जो question है वो आप सभी को ध्यान लटने है और ज्यादेतर candidate को यह ध्यान होंगे लेकिर एक और important question आपका बन सकता है कि 2021 की जो जन्गरना हो है आपकी उसकी जो थीम है उसका जो विशे है वो किलियर है आपका कि जन भागीदारी से जन कल्ल्यान चलिए next question के दरफ चलेंगे बहुत तेजी के साथ सभी के इन्गरने टांस्वर करेंगे बिल्कुल पहली जो है 1901 क्यामन में इती स्वतंतर भारत की तो फटाफट से आंस्वर करें देखें इन्गरने इस्ट question आपके सामने है कि कंदरिया महादेव मंदर जो है वो किस मंदर समू से सम्मंदित है बहुत अच्छे और जादा तर candidate यह देख पा रहा हूं मैं कुछ candidate की संक्या भी कम है लेकिन active नहीं है लेकिन मैंने जो वीड certification नहीं पहुँच पाता है बहुत सारे candidate के पास में तो बिल्कुल यहाँ पर जो है देखें जिनको selection ले रहा है वही candidate पढ़ेंगे continuity रखेंगे अपने अंदर बिल्कुल यहाँ पर जितने भी candidate का answer आ रहा है देख पर हूं 18 का D option खुजराओ मंदर जो है आपका यह करक्ट ह हो जाएगा कहा पर है मध्या परदेश में है खुजराओ मंदर यह कंदरिया महादेव मंदर स्ट के लिए आपस के लिए बहुत ही important है उससे संब्धीत है किस महादेव मंदर से संब्धीत है यह आपसे लिए बहुत important है क्योंकि इसको 1986 में विश्व धरवार सूची में साम ये आपसे पूछा गया है दुर्विये चक्रवात है आपका या फिर आपका उस्ट कटिवंदिये चक्रवात है या फिर मद्ये चक्रवात है या फिर दुर्विये चक्रवात है बहुत ही इंपोटन्ट है परिक्षा की दरिश्टी से बिल्कुल कुछ गंडियेट का अंसवर थी आपका उस्ट कटिवंदिय चक्रवात होता है और यह उड़िशा की तर्ट से टकराया था इसे का नाम जो है वो आपसे भी कोई धानक ना है बांगला देश ने यहापर जो है दिया इसका नाम फनी जो है ऑपसे जो है भी इसका करक्ट आंसवर हो जाएगा देखें आपका भारत का स्टेचो ओफ यूनिटी एक्जाम की दरिष्टी से इंपोर्टन है और सभी कंडिडेट यह लास्ट में जरूर बताएं कि आपका जो स्कोर आज कितना रहा और इस कुशन का सही आंसवर क्या होगा और इस स्टेचो ओफ यूनिटी की जो हाइट है वो कितनी है यह भी आपको बताना है और यह कहां पर है तो उमीद करता हूँ फ्रेंट्स आज का ही सेसन यह आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने सभी दोस्तों के साथ सेर करें और इसका जो पीडियाफ है वो आपको टेलिग्राम लिंक कमेंट बॉक्स में दिया गया है वहाँ से जाकर के सभी केनिरेट डाउनलोड करके उसे रिवाइस कर सकते हैं तो मिलता हूँ नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए सभी को जैन बंदे मात्रम